आज की कहानी lekhak amarkant के द्वारा लिखी गई ek thi gaura. लंबे कद और डबलंग चेहरे वाले चाचा रामशरण के लाख विरोध के बावजूद आशु का विवाह वहीं हुआ। उन्होंने तो पहले ही ऐलान कर दिया था कि लड़की बड़ी बेहया है। आशु एक व्यवहार कुशल, आदर्शवादी नौजवान है, जिस पर मार्क्स और गांधी दोनों का गहरा प्रभाव है। वह स्वभाव से शर्मीला और संकोची भी है। वह संकुचित विशेष रूप से इसलिए भी था कि सुहाग रात का वह कक्ष फ़िल्मों में दिखाए जाने वाले दृश्य के विपरीत एक छोटी अंधेरी कोठरी में था, जिसमें एक मामूली जंगला था और मच्छरों की भन भन के बीच मोटे मोटे चूहे दौड़ लगा रहे थे। लेकिन आशु की समस्या इस तरह दूर हुई कि उसके अंदर पहुँचते ही गौरा नाम की दुल्हन ने घूंघट उठाकर कहा, लीजिए, मैं आ गई। आप जहाँ रहते, मैं वहीं पहुँच जाती। अगर आप कॉलेज में पढ़ते होते और मैं भी वहीं कॉलेज में पढ़ती होती तो मैं ज़रूर आपके प्रेम बंधन में बंध गई होती। आप अगर इंग्लैंड में पैदा होते तो मैं भी वहाँ ज़रूर किसी न किसी तरह पहुँच जाती। मेरा जन्म तो आपके लिए ही हुआ है। कोई चूहा कहीं से कूदा, खड़खड़ की आवाज़ हुई और उसके कथन में भी व्यवधान पड़ा। वह फिर बोलने लगी, मेरे बाबूजी बड़े सीधे साधे हैं, इतने सीधे हैं कि भूख लगने पर भी किसी से खाना ना मांगे। इसलिए जब वह खाने के पीढ़े पर बैठते हैं तो अम्मा कहीं भी हो दौड़कर चली आती है। वह जिद करके उन्हें ठूस ठूस कर खिलाती है। उनकी कमर की धोती ढीली कर देती है ताकि वह पूरी खुराक ले सके। हमारे बाबूजी ने बहुत सहा है, लेकिन हमारी अम्मा भी बड़ी हिम्मती है। वह चुप हो गई। उसे संदेह हुआ कि आशु उसकी बात ध्यान से नहीं सुन रहा है, पर ऐसा नहीं था। वस्तुतः आशु को समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे। फिर उसकी बातें भी दिलचस्प थी। उसका कथन जारी था। बाबूजी असिस्टेंट स्टेशन मास्टर थे। बड़े बाबू दिन में ड्यूटी करते थे और हमारे बाबूजी रात में। एक बार बाबूजी को नींद आ गई। प्लेटफॉर्म पर गाड़ी आकर खड़ी हो गई। गाड़ी की लगातार सीटी से बाबूजी की नींद खुली। गार्ड अंग्रेज था। बाबूजी ने बहुत माफ़ी मांगी, पर वह नहीं माना।
ये डिसमिस कर दिए गए, नौकरी छूट गई, गांव में आ गई। खेती बाड़ी बहुत कम होने से दिक्कत होने लगी। बाबूजी ने अपने छोटे भाई के पास लिखा मदद के लिए, तो उन्होंने कुछ फटे कपड़े बच्चे के लिए भेज दिए। यह व्यवहार देखकर बाबूजी रोने लगी। इतना कहकर वह अंधेरे में देखने लगी। आशु भी उसे आंखें फाड़ कर देख रहा था। ये क्या कह रही है और क्यों? क्या यह दुख कष्ट बयान करने का मौका है? ना शर्म और संकोच लगातार बोले जा रही है। उसने कहना आगे शुरू किया, लेकिन मैंने बताया था ना, मेरी माँ बड़ी हिम्मती है। एक दिन वह भैया लोगों को लेकर सबसे बड़े अफसर के यहाँ पहुँच गई। भैया लोग छोटे थे। वह उस समय गई जब अफसर की अंग्रेज औरत बाहर बरामदे में बैठी थी। अम्मा का विश्वास था कि औरत ही औरत का दर्द समझती है। अफसर की औरत मना करती रही, कुत्ते भी दौड़ाए, पर अम्मा नहीं मानी और दुखड़ा सुनाया। अंग्रेज अफसर की पत्नी ने ध्यान से कुछ सुना, फिर बोली, जाओ हो जाएगा। अम्मा गांव चली आई। कुछ दिन बाद बाबूजी को नौकरी पर बहाल होने का तार भी मिल गया। तार मिलते ही बाबूजी नौकरी ज्वाइन करने के लिए चल पड़े। पानी गिर रहा था पर वह नहीं माने। बारिश में भीगते ही स्टेशन के लिए चल पड़े। उनकी रुहेलखंड रेलवे में नियुक्ति हो गई। बनबसा, बरेली, हल्द्वानी, काठगोदाम, लालकुआं। हम लोग कई बार पहाड़ों पर पैदल ही चढ़ गए। भीमताल की चढ़ाई, राजा जींद की कोठी, उधर के स्टेशन क्वार्टरों की ऊंची ऊंची दीवारें, शेर, बाघ, जंगली जानवरों का हमेशा खतरा रहता है। एक बार हम लोग जाड़े में आग ताप रहे थे तो एक बाघ ने हमला कर दिया, लेकिन आग की वजह से हम लोग बाल बाल बच गए। वह इस पार से उस पार कूदकर भाग गया। वह रुक गई, आशु को देखने लगी। फिर वह बोली, मैं तभी से बोले जा रही हूँ, आप भी तो कुछ कहिए। आशु सब पका गया। फिर धीरे से संकोच पूर्वक बोला, मैं मेरे पास कहने को कुछ खास नहीं है। हाँ, मैं लेखक बनना चाहता हूँ। मैं लोगों के दुख दर्द की कहानी लिखना चाहता हूँ, लेकिन मेरे अंदर आत्मविश्वास की कमी है। पता नहीं मैं लिख पाऊँगा कि नहीं।
क्यों नहीं लिख पाएंगे? जरूर लिखेंगे। मेरे वजह से आपके काम में कोई रुकावट नहीं होगी। मुझसे जो भी मदद होगी, हो सकेगी, मैं ज़रूर दूंगी। आप निश्चिंत रहिए। मेरे भैया ने भी कहा है कि तुम्हें अपने पति की हर मदद करनी होगी, जिससे वह अपने रास्ते पर आगे बढ़ सके। मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए। आप जो खिलाएंगे और जो पहनाएंगे वह मेरे लिए स्वादिष्ट और मूल्यवान होगा। आप बेफिक्र होकर लिखिए, पढ़िए, आपको निरंतर मेरा सहयोग प्राप्त होगा। उसकी आंखें भारी हो रही थीं और अचानक वह नींद के आगोश में चली गई। आशु कुछ देर तक उसके मुखमंडल को देखता रहा। वह सोचने लगा कि गौरा नाम की इस लड़की के साथ उसका जीवन कैसे बीतेगा, लेकिन लाख कोशिश करने पर भी वह सोच ना पाया। वह अंधेरे में देखने लगा। आपको कहानी आज की कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं और कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपना सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।